Hello everyone and welcome to SuperGrads. This is Nikhil Soni, Faculty of Logical Reasoning. So दोस्तों आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि जो हमारे JIPMAT 2024 के लिए जो LR के ऐसे कौन से क्वेश्चंस हैं, ऐसे कौन से चैप्टर्स हैं जो कहीं ना कहीं उनके क्वेश्चंस हमें 101% पॉसिबिलिटी है कि वो जरूर हमें देखने को मिलेंगे, राइट। तो चलो विदाउट एनी डिले स्टार्ट करते हैं आज के सेशन में और उन चैप्टर और उन, उन चैप्टर्स पर जो बेस पैटर्न है उसे समझते हैं। जैसे कि फर्स्ट अगर हम इस टॉपिक या चैप्टर की बात करें तो ये है हमारा एनालॉजी। ये हमारा एनालॉजी का चैप्टर है और याद रखना एनालॉजी जो है वो थ्री टाइप से पूछी जाती है। पहली होती है हमारी वर्ड पर बेस, सेकंड होती है लेटर बेस और थर्ड होती है नंबर पर बेस। तो ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है वो लेटर बेस्ड एनालॉजी से पूछा गया है। Letter based analogy it's not a difficult और डिफरेंट you know pattern. अगर आपने कोडिंग एंड डिकोडिंग को डन कर लिया तो <clears throat> लेटर पर बेस्ड जो एनालॉजी है वो just quite easy for you, ठीक है। कैसे? यहाँ पर आपको जो भी लेटर्स गिवन है उनके जो नंबर हैं बहुत अच्छे से याद होना चाहिए। जैसे इस पर्टिकुलर अगर हम क्वेश्चन की बात करें ए टी के आर और फिर एफ वाई पी डब्ल्यू, यहाँ पर क्या लॉजिक फॉलो कर रहा है। तो जैसे फर्स्ट लेटर को देखें तो ए वन है, टी ट्वेंटी है, के इलेवन होता है, आर एटीन, एफ सिक्स होता है, वाई ट्वेंटी फाइव होता है, पी सिक्सटीन होता है और डब्ल्यू हमारा ट्वेंटी थ्री होता है। तो जब हम फर्स्ट को फर्स्ट से कंपेयर कंपेयर करेंगे तो वन से सिक्स कब होगा, प्लस फाइव करने पर। ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव कब होगा, प्लस फाइव करने पर। इलेवन से सिक्सटीन कब होगा, प्लस फाइव करने पर। और एटीन से ट्वेंटी थ्री कब होगा, प्लस फाइव करने पर। तो यहां पर हमने इसे डिकोड कर लिया कि सर यहां पर फर्स्ट से फर्स्ट लेटर में प्लस फाइव प्लस फाइव हो रखा है, राइट। तो यही चीज हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे और ये ट्वेंटी है और ट्वेंटी में प्लस फाइव करोगे then you will get twenty five और ट्वेंटी फाइव होता है वाई का। और याद रखना आगे पूरा मत निकालना क्योंकि ऑप्शन नंबर डी और ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर क्या हो गया है हमारा एलिमिनेट हो गया है। फाइनल एग्जाम में यही अप्रोच थोड़ा सा फॉलो किया करो, राइट। और जैसे ये एल है, ये एल ट्वेल्व है और हर एक हर एक लेटर क्या हो रहा है, प्लस फाइव आगे जा रहा है। तो ट्वेल्व में प्लस फाइव करोगे then you will get seventeen और सेवनटीन किसका होता है, क्यू का। It means option number C भी यहां पर एलिमिनेट है। अगर इन फोर ऑप्शंस में से आपके हंड्रेड एंड वन परसेंट ये तीन ऑप्शन आपके एलिमिनेट हो चुके हैं ना, तो जो रिमेनिंग है वही आपका आंसर है। क्यों? क्योंकि वाई क्यू पूरा फॉलो कर रहा है और यही हमारा क्या होगा, राइट आंसर। बाकी पूरा निकाल देते हैं। जैसे कि एफ पी होता है हमारा सिक्सटीन और इसमें प्लस फाइव करेंगे then you will get twenty one, twenty one होता है यू का। जी होता है सेवन और सेवन में प्लस फाइव करेंगे then you will get twelve और ट्वेल्व होता है एल का। और वाई क्यू यू एल यही हमारा क्या था, करेक्ट आंसर था।
एनालॉजी के साथ साथ आप एक टॉपिक और याद रखना, that is odd one out, या जिसे हम क्लासिफिकेशन भी बोला करते हैं, है ना। तो ये दोनों चैप्टर अगर आपने कर लिए, कहीं ना कहीं JIPMAT के अगर हम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो 2 से 3 क्वेश्चन लगभग लगभग आप, अ, यहाँ पे अनुमान लगा सकते हो, है ना। इनकी पॉसिबिलिटी रहती है कि 2 से 3 क्वेश्चन इस पर्टिकुलर दोनों चैप्टर से आपको देखने को मिलेंगे। और ये 3 पैटर्न पर बेस होते हैं, एक होता है हमारा वर्ड पर बेस, एक होता है हमारा लेटर पर बेस, और एक होता है हमारा नंबर पर बेस। ये जो है वो कोडिंग डिकोडिंग से डन होगा। ये अगर आप नंबर सीरीज करोगे तो ये भी डन हो जाएगा, और ये जो रहेगा ये आपका इंग्लिश और जनरल, अ, नॉलेज पर डिपेंडेंट, अ, रहता है ये वाला, राइट। तो ऑटोमेटिकली अगर आपकी ओवरऑल अगर प्रिपरेशन चल रही है तो ये बन जाएगा चैप्टर, बस हल्की सी प्रैक्टिस इस पर कर लेना। चलो सेकंड, अ, क्वेश्चन की बात करें तो सेकंड क्वेश्चन जो है वो हमारा सीरीज वाले टॉपिक से लिया गया है। Again, uh, one of the important chapter, evergreen chapter भी हम कह सकते हैं। नंबर सीरीज से भी आपको एक दो क्वेश्चन मिल सकता है, लेटर सीरीज से भी एक दो क्वेश्चन मिल सकता है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें ना सीरीज की, तो लगभग लगभग 2 से 3 क्वेश्चन, 2 टू 3 क्वेश्चन, अ, हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं JIPMAT 2024 के लिए, राइट। तो कैसे चलना है, अगेन अगर लेटर्स की बात चल रही है, अल्फाबेट्स की बात आती है, तो अल्फाबेट्स में लॉजिक लगाना है तो उनके नंबर्स का सीक्वेंस जो है वो बहुत अच्छे से याद होना चाहिए आपको, राइट। जैसे अगर हम यहाँ पर देखें तो ये हमारा ए है और ये सी है, ये 1 है और ये 3 है, तो 1 से 3 में हमारा क्या होगा, ये 1 है और ये हमारा 3 है, 1 से 3 में हमारा सर प्लस टू हो रखा है, ठीक है। फिर सी के बाद यहाँ डी आ गया, राइट, और ये डी क्या होता है सर हमारा 4 होता है और जी हमारा 7 होता है, 4 से 7 सर प्लस का 3 हो जाएगा। एच हमारा 8 होता है और एम हमारा 13 होता है, और 8 से 13 सर हमारा प्लस का 5 होगा। आगे अगर हम इस पैटर्न को देखें तो सी के बाद डी आ गया था, राइट, जी के बाद एच है, एम के बाद अगर हम लास्ट से फर्स्ट वाले को कंपेयर करें तो एम के बाद एन, यू के बाद वी, जी के बाद एच और यू के बाद क्या आना चाहिए सर, ये तो कंफर्म हो गया कि हमारा आंसर we से स्टार्ट होगा और यहाँ पर सभी जगह वी दिया हुआ है, मतलब केवल एक ही लेटर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और वो लॉजिक भी कहीं ना कहीं हमें क्रैक होता हुआ दिखाई दे रहा है, प्लस का 2, प्लस का 3, प्लस का 5, एन होता है 14 और यू होता है 21, और 14 से 21 आप कह सकते हो सर प्लस का 7, राइट, we होता है 22 और जी होता है 7। अब कुछ इस सिचुएशन में आपको, अ, इनके बीच का डिफरेंस निकालना थोड़ा सा, अ, डिफिकल्ट लग सकता है। अब अगर आप प्रैक्टिस करोगे, अ, कुछ मेथड लेके जाओगे, कुछ ट्रिक्स वगैरह लेके जाओगे तो इट्स क्वाइट इजी। क्यों? क्योंकि जी अगर हम बात करें तो जेड कितना होता है 26। अगर हम यहाँ का डिफरेंस इजी निकालना है, जल्दी निकालना है तो ए होता है 1, लेकिन ए को हम 27 भी बोल सकते हैं, है ना।
बी हमारा होता है 2, लेकिन इसे 28 भी बोल सकते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, 26 प्लस 1 27, 26 प्लस 2 28। तो जी का नंबर क्या होगा, तो 26 प्लस का 7, then, uh, 6 to the 12 plus 1 13, it means यहाँ पर ये कितना होगा 33। तो 22 और 33 के डी, uh, 33 के बीच का डिफरेंस कितना है, 11, मतलब यहाँ पर 11 लेटर जो है वो प्लस किया हुआ है। थोड़ा सा चीजों को अगर आप लेके चलोगे, प्रैक्टिस में लेके चलोगे तो ये इजी रहेगा, इनकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी होगी, राइट। तो ये जो पैटर्न को अगर हम देखें हमें कुछ समझ में आ रहा है, क्योंकि 7 के बाद यहाँ पे ऑड नंबर का सीरीज नहीं है, ये जो सीरीज चल रही है ये सीरीज है प्राइम नंबर सीरीज, राइट। तो यहाँ पर 101% प्लस का 13 होना चाहिए, वो हम चेक कर लेंगे। ये है हमारा 8 और ये है हमारा 21। अगर 8 और 13 को ऐड करेंगे तो 101% हमें 21 मिलेगा। मतलब यहाँ से हमारा डन हो गया कि ये जो है वो हमारी प्राइम नंबर सीरीज पर बेस्ड है। दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, प्राइम नंबर का है। बाकी जो लास्ट वाली जो लेटर है वो जो स्टार्ट होगा उसका जस्ट नेक्स्ट वाला होगा, मतलब यू के बाद वी आएगा। लेकिन वी से क्या होना चाहिए, तो सर प्लस का 17, क्योंकि 13 के बाद जो प्राइम नंबर आता है वो हमारा 17 आता है, राइट। तो वी का नंबर कितना है 22, और फिर 17 ऐड करेंगे तो 7 प्लस का 2 9, 2 प्लस का 1 3, बट 39 लेटर कुछ होता नहीं है, तो कुछ भी नहीं करना, बस 26 माइनस कर देंगे। 9 में से 6 जाएगा तो 3, 3 में से 2 जाएगा तो 1, और 13 जो होता है वो होता है हमारा एम का। So V M is the correct answer. Option number C को यहाँ पर हमें टिक करना था, राइट। तो अगेन सीरीज एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, किसी भी अगर आप आईपीएम में जा रहे हो, बीपी एंट्रेंस में जा रहे हो जिनमें ये आता है आपका, तो याद रखना सीरीज से क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा, और खासकर नंबर सीरीज से तो बहुत ज्यादा चांसेस बन जाया करते हैं, राइट। इसके बाद अगला चैप्टर यहां पर हम देखेंगे, that is blood relation, right. इसका वेटेज तो मैं ज्यादा नहीं कह सकता, बट हाँ क्वेश्चन जरूर आएगा इसका, ठीक है। अगेन बहुत ही प्रैक्टिकल चैप्टर है ये, ब्लड रिलेशन बहुत ही प्रैक्टिकल चैप्टर है, जेंडर पर बेस्ड है और जनरेशन पर बेस्ड है। जैसे P is the sister of Q, तो यहाँ पर हम मेल के लिए ट्रायंगल बनाएंगे और फीमेल के लिए यहाँ पर हम सर्कल ड्रॉ करेंगे, राइट। सो पी जो है वो सिस्टर है किसकी, सर क्यू की। So P is the sister of Q and mother of R. So जो पी है वो क्यू की तो सिस्टर है, बट वो जो आर है उसकी क्या है, मदर। तो आर के जस्ट ऊपर हमें बनाना है, मदर एंड फादर का जो रिलेशन एक दूसरे के जस्ट ऊपर ही बनाना है, ब्रदर सिस्टर आजू बाजू में बना सकते हैं, एक ही जनरेशन की बात चल रही है। S is the daughter in law of W and wife of Q, right. S एस जो है वो वाइफ ऑफ क्यू है, तो 101% क्यू जो है वो हस्बैंड है और उसकी जो वाइफ है वो कौन है, एस। और ये जो एस है ये डॉटर इन लॉ है किसकी, डब्ल्यू की। It means W जो है वो इन दोनों की पेरेंट होंगे। अब वो मदर है या फादर है अब भी हमें नहीं पता। आगे W's grandson M is the nephew of P, तो पी का नेफ्यू है ये एम होगा, बट हो सकता है इनके कोई और भी सिबलिंग हो, अभी वो कंफर्म नहीं है। एंड ब्रदर ऑफ वी, तो ये वी का ब्रदर है, मतलब ये दोनों मैरिड कपल हैं और इन दोनों के ही चाइल्ड है ये दोनों, राइट। और W has only 2 children. अब यहां से ये कंफर्म हो गया कि W के केवल 2 ही चिल्ड्रन हैं, P और Q। It means अगर वो P का नेफ्यू है M, तो ये दोनों भी इन दोनों के ही चिल्ड्रन हैं, राइट। तो आगे पूछा है how is Q related to V, how is Q, now we can say who is Q, हम कह सकते हैं who is Q, मतलब हमें ये सर्च करना है कि ये Q जो है वो कौन है, लेकिन एक हमें रेफरेंस पॉइंट चाहिए, तो वो रेफरेंस पॉइंट कौन है, that is V. So let's assume you are V, right, let's assume you are V. So ये आपकी मदर, ये आपके फादर, ये आपके फादर, ये आपकी मदर, ये आपकी कौन है, फादर की सिस्टर, आपकी आंट, समझ रहे हो। तो यहां से इसे रीड करना बहुत अच्छे से आना चाहिए। So who is Q, Q is the father of V, Q is the father of V. So that's why option number B is the correct answer. Blood relation simple सा चैप्टर है, ज्यादा एफर्ट्स नहीं लगाने, थोड़े से ट्रिकी क्वेश्चन जरूर बन सकते हैं, बट प्रैक्टिस से हो जाएगा। कंसेप्ट क्लियर रखना, चीजें मेथड क्लियर रखना, जो भी आप फॉलो कर रहे हो, तो 101% ये क्वेश्चन आपसे कोई नहीं रोक सकता। चलो <coughs> अगला series, again most important chapter है, कहीं ना कहीं देखने को जरूर मिलेगा, 101% मिलेगा। डायरेक्टली सॉल्व करते हैं। ये जो सीरीज है, राइट, इस सीरीज में हमें आ, सबसे पहले अगर हम सीरीज की बात करें और इसके कंसेप्ट की बात करें तो यहाँ पर एक ऑब्जर्वेशन हमें क्रिएट करना होता है रिगार्डिंग नंबर्स, ठीक है। अगर हम इन नंबर्स को यहाँ पर बहुत ध्यान से समझें, राइट, जैसे कि 525, 593, 627, तो नंबर अगर मल्टीप्लिकेशन के ऑर्डर में होते तो ये नंबर्स हमें नहीं दिख रहे होते, इनके टाइम्स में दिख रहे होते हैं, हाँ या ना। It means यहाँ पर हम इनका डिफरेंस निकालेंगे, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस, इन दोनों के बीच का डिफरेंस, इन दोनों के बीच का डिफरेंस और इन दोनों के बीच का डिफरेंस। यहां से थोड़ा सा इजी लग रहा है तो यहीं से स्टार्ट करेंगे, राइट। जैसे कि 593 और 627, तो 27 और 7 ऐड करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, दोनों के बीच का डिफरेंस हमने निकाल दिया। अब हम इन दोनों के बीच का डिफरेंस निकालेंगे तो यहाँ ये समझो कि 533 है और ये 593, तो 60 का डिफरेंस है। और 533 बनाने के लिए 538 होगा तो 68 हम कह सकते हैं, राइट। मतलब 525 में 68 ऐड करेंगे तो 593 मिल जाएगा, या जैसे आपको भी डिफरेंस निकालना हो। अब अगर इन दोनों को देखें तो इसका जस्ट डबल हमें देखने को मिला, तो कहीं ना कहीं एक हिंट मिल रही है कि इसका डबल देखने को मिलना चाहिए। तो लेट्स सी दैट कि ये 389 नहीं 400 है और 525 है, तो दोनों के बीच का डिफरेंस ये माइंड में कैलकुलेट कर सकते हैं सर 125, और 125 में इसको 400 बनाने के लिए 11 ऐड करना पड़ेगा, मतलब 136, राइट। तो ये इसका क्या है 120 और 136 डबल। अब ये कंफर्म हो गया, तो यहां पर हमें क्या मिलना चाहिए बताओ जरा, ये मिलना चाहिए। हमने पहले ही डिसाइड कर लिया, अगर ये नहीं मिला तो जो हम पैटर्न अभी तक हमने यहाँ पर फाइंड किया है वो गलत हो जाएगा। तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस अगर हम देखें, अगर ये हमारा 189 होता तो यहाँ पर 289, 389, 200 का डिफरेंस मिल गया, और अगर इसे 9 बना दो तो 2 आएगा, और यहाँ पर ये 1 है और ये 8 है तो 7 और 2, मतलब इन दोनों के बीच का डिफरेंस 101% 272 है, राइट। तो यहाँ से हमें समझ में क्या आया, पैटर्न क्या था कि इनके बीच का पहले तो डिफरेंस निकालो, और वो जो डिफरेंस है वो क्या हो रहा है, बाई टू है या हाफ कह सकते हो आप इसे, हाफ हो रहा है, इसका हाफ, इसका हाफ, इसका हाफ, तो इसका हाफ लिखेंगे और हाफ कितना होगा 17, और ये जो 17 है वो इसमें ऐड करोगे तो 7 का डबल 14 का 4, 2 प्लस 1 3 प्लस 1 4, राइट 4, और ये 6, तो 644 is the correct answer. Option number C यहाँ पर क्या होगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो सीरीज वाला जो चैप्टर है बहुत अच्छे से स्ट्रॉन्ग करना, चाहे वो आपकी लेटर सीरीज हो या वो आपकी नंबर सीरीज हो, राइट, इन्हें स्ट्रॉन्ग करके चलना। नंबर सीरीज में थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन रखना, प्रैक्टिस रखना अच्छी जाएगी, है ना। विदाउट प्रैक्टिस के ये चैप्टर थोड़ा स्ट्रॉन्ग नहीं होता है। चलो अगले चैप्टर की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो ये जो पर्टिकुलर चैप्टर है ये हमारा कोडिंग एंड डिकोडिंग से है। अगेन एवरग्रीन चैप्टर, 100% एक क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर फिर डी डी यू एल ई लिखा हुआ है और इसे हमें बताना है। तो पैटर्न कैसे समझेंगे सर, ये बी है, ये डी है सर प्लस का 2, ये ए है और ये डी है सर प्लस का 3, ये एस है और ये 21 है, मतलब ये 19 और ये 21 प्लस का 2, ये 9 है और ये 12 है प्लस का 3, सी और 5 मतलब 3 और 5 प्लस का 2, पैटर्न हमने डिकोड कर लिया, plus two plus three plus two plus three plus two plus three चलते चला जाएगा। तो यहां पर प्लस टू करोगे तो 12 प्लस टू फोर्टीन मतलब एन, यहां पर प्लस थ्री करोगे five plus three eight, eight मतलब होता है एच। तो एन एच से आपका जो, अ, आंसर है वो स्टार्ट, अ, होगा। ये दोनों गलत, ये दोनों गलत, वैसे तो केवल दो ही लेटर से आपको आपका आंसर मिल जाएगा, लेकिन याद रखना ये जो मेथड मैंने आपको बताई है तब करना है जब ऑप्शन में नन ऑफ दिस ना दिया हो।
कई बार एग्जामिनर ऐसा भी आप कर सकते हैं कि हो सकता है आंसर ये हो लेकिन वो नन ऑफ these में दे दिया, कुछ और दे दिया, तो कभी-कभी ऐसी मिस्टेक हो जाती है, वो मत करना। जब हाँ ऐसे कुछ डेफिनेट वाले ऑप्शंस गिवन हो तब आप ये चीज कर सकते हो कि एन एस से हमारा आंसर स्टार्ट होगा, it means option A can not be the right answer, option C, option D ये हमारे आंसर नहीं हो सकते हैं। तब जाके जो हमारा एन एच से जो स्टार्ट हो रहा है वन एंड ओनली, वही हम यहाँ पर टिक कर देंगे, राइट। बाकी आप पूरा निकाल सकते हो, ये टू है, ये थ्री है, फिर ये टू होगा, टू मतलब टू प्लस वन थ्री, आपको सी मिलेगा देखने को। फिर यहाँ पर ये क्या है, <clears throat> plus का थ्री, फोर थ्री सेवन जी मिलेगा। फिर यहाँ से टू करोगे तो फाइव टू सेवन जी मिलेगा। फिर यहाँ पर थ्री करोगे तो एटीन ट्वेंटी वन you मिलेगा। तो N H C G G U, वही हमारा क्या था, राइट आंसर था। ओके, कोडिंग एंड डिकोडिंग बहुत ही, अ, सिंपल सा है, थोड़ी सी प्रैक्टिस माँगता है ये चैप्टर। अल्फाबेट्स एंड उनके नंबर बहुत अच्छे से आपको याद होने चाहिए, अपोजिट लेटर आपको याद होना चाहिए और उनकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करना, पैटर्न की प्रैक्टिस करना, किस किस पैटर्न में ये क्वेश्चंस बना करते हैं, बन जाएगा। अगला अगर हम चैप्टर देखें तो ये जो चैप्टर है ये हमारा डेटा अरेंजमेंट से है। कहाँ से है ये हमारा डेटा अरेंजमेंट से है। ऑलराइट, और डेटा अरेंजमेंट में आपको एक चीज मैं बताऊँ, JIPMAT में ऐसा लेंदी टाइप का डेटा अरेंजमेंट नहीं मिलेगा। डेटा अरेंजमेंट के जो क्वेश्चंस बन सकते हैं आपके, जो सेट बनेंगे वो वन क्वेश्चन या फिर एक सेट से दो क्वेश्चन, एक से दो क्वेश्चन, ऐसे ही इजी टू मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस या सेट आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कुछ इस टाइप का क्वेश्चन आपसे बना है, जैसे कि five person A B C D E are comparing, uh, the number of books which they have bought recently. मतलब ये फाइव फ्रेंड्स हैं, उन्होंने अलग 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 नंबर ऑफ बुक यहाँ पर उन्होंने क्या की है, they have purchased, right. तो मैं बोलूँगा जिसने सबसे ज्यादा बुक परचेस की है वो फर्स्ट आएगा, फिर जो सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ और ये फिफ्थ। ये कंपैरिजन वाला पजल है हमारा, कंपैरिजन वाला डेटा अरेंजमेंट है, राइट। तो जो ज्यादा बुक पर, जिसने परचेस की है वो ऊपर होगा, जिसने कम की है वो नीचे होना चाहिए। So A bought more number of books than C and E, मतलब सी और ई के पास जितनी भी बुक हैं उन दोनों से ज्यादा बुक किसके पास है, ई। वो अभी अलग रखेंगे क्योंकि कुछ डेफिनेट नहीं था। फिर आगे बोला है बट not the highest, मतलब जो ए है वो हमारा फर्स्ट नंबर पे नहीं आ सकता, कंफर्म हो गया। B bought more number of books than exactly one person. B ने बुक ने बी ने तो परचेस तो की है लेकिन ओनली एग्जैक्टली वन ही पर्सन है जिससे ज्यादा बुक परचेस की है, it means बाकी सभी से इसने कम बुक परचेस की है, right. Then which of the following bought the highest number of books, मतलब हमें ये निकालना है कि यहाँ पर कौन आएगा। अब मुझे जस्ट एक बात बताओ, पूरा तो नहीं बनेगा या बनेगा जो भी है, A B C D E, बस आपसे जो पूछा है इस टाइप की सेट जब आते हैं तो जो क्वेश्चन पूछा जाएगा केवल उस पर ही टारगेट रखना। तो ए जो है वो फर्स्ट नहीं हो सकता, सी और ई के ऊपर है, it mean सी और ई आंसर नहीं हो सकता।
जो बी है वो केवल एक ही पर्सन से ज्यादा मतलब बुक परचेस किया हुआ है, A cancel, B cancel, C cancel, E cancel, तो कौन बचा सर? ओनली डी ही तो बचा है। So that's why option number D, D is the correct answer. इस टाइप के सेट ही यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे JIPMAT की अगर मैं बात करूं तो, है ना। तो ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना, बस बन जाएगा आपका काम। <coughs> अलग नेक्स्ट अगर हम देखें तो ये जो है वो हमारा चैप्टर है सिलॉक्स। सिलोजिज्म की हम बात करें, इट्स क्वाइट इजी और प्योर लॉजिकल चैप्टर होता है ये, है ना, बहुत ही ज्यादा। जैसे जो भी स्टेटमेंट आते हैं वो 101% जिन्हें हमें कंसीडर करना वो होता है, दैट इज ट्रू, ठीक है। जैसे ऑल रोड्स आर व्हीकल, तो ये ऑल रोड है वो सभी की सभी रोड क्या है, व्हीकल है। और सम व्हीकल आर ट्रीज, तो सम व्हीकल जो है वो हमारी क्या है, ट्री है। तो द फर्स्ट कंक्लूजन कि सम ट्री आर रोड्स, क्या हमारी सम ट्री ऐसी हैं जो हर एक कंडीशन में रोड है? नहीं, इस कंडीशन में देखें तो ट्री और रोड के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है। और ये जो कंक्लूजन होता है वो डेफिनेट होता है, डेफिनेट इन द सेंस कि जैसे अगर आपने एग्जाम दिया और आप पास हो गए हो, दैट इज डेफिनेट कंडीशन, तो it is not a definite, so that's why it is wrong. All vehicle are tree, क्या सभी की सभी व्हीकल हमारी ट्री के अंदर हैं? No, that's not the right answer, right. So again यहाँ पर हमारा जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मतलब नाइदर फर्स्ट नॉर सेकंड, यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थे कुछ ऐसे टॉपिक और ऐसे कुछ क्वेश्चंस जिनकी पॉसिबिलिटी हम कहें JIPMAT 2024 के LR सेक्शन में आपको बिल्कुल मिलने वाली है 101%। ऐसे ही कुछ पैटर्न के क्वेश्चंस या फिर ऐसे ही टॉपिक से कोई क्वेश्चंस आपको जरूर देखने को मिलेंगे। इन पर बेस्ड क्वेश्चन की प्रैक्टिस बहुत अच्छे से कर लेना, सो दैट आपका JIPMAT 2024 का एग्जाम बहुत ही शानदार जाएगा। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू गाइस।